स्वागत है आपका UBSP के YouTube चैनल में ICI Result 2021 जी हाँ बहुत सारे कंडिडेट किया ये क्वेस्चन है कि जो CA Foundation नॉवंबर 2020 में या फिर CA Intermediate and CA Final का नॉवंबर 2020 में एक्जाम कंड़क्ट हुआ है उसका जो result है वो किस date को announce होने वाला है जी हाँ इस वीडियो में इसी बात को लेकर हम लोग चर्चा करेंगे तो आएए सबसे पहले मैं आपको ये बता दू information साइध आपको पता होगा कि generally 40 to 45 days जो है वो result आने में लगता है यानि कि CA Institute जो है 40 to 45 days लगाता है कोई भी result डेक्लेयर करने में इस बार जो है CA Institute का कहना है कि 20 से 25 दिन के अंदर जो है आपका result जो है वो डेक्लेयर हो जाएगा जी हाँ पहला यानि कि last जो exam आपका हुआ था 2019 में उसका result जो है CA final CA final का result जो है वो 16th Jan को आया था 2020 इस येर में और CA foundation foundation और IPCC या फिर intermediate का जो exam conduct हुआ था number 2019 में उसका जो result आया था वो आया था आपको 3rd FAB को ये तो सभी को पता है बट इस बार क्या है जो आपका result आने वाला है CA final का CA final का result आपको probable date है आपका 4rd या फिर 5th January 2021 मैं बताऊंगा क्यों ये date मैं बोल रहा हूँ ये officially ये webinar में 28 September 28 September का live webinar conduct हुआ था CA institute के तरब से वहाँ पे जो है institute का कहना था कि ये तो early होगा ये announce करना date बट प्रोबेबल डेट जो है CA final का वो 4th to 5th January 2021 है whereas CA IPCC CA IPCC ठीक है या फिर inter का जो result है आपका वो आएगा 10th of January ये प्रोबेबल डेट है अब बच गए CA foundation तो CA foundation के जो exam conduct हुए थे तो उनके लिए specifically उस webinar में कुछ कहा नहीं गया है तो हो सकता है आपका CA foundation का result CA final के साथ आए यानि कि 4 या 5th January को या फिर CA IPCC या intermediate के साथ है यानि कि 10th of January 2021 को तो इसका मतलब ये है कि आपका यानि कि CA foundation का जो result है वो 4 या 5th January को आ सकता है जो कि 1st chance है जो कि CA final के साथ आ सकता है या फिर अगर intermediate के साथ आता है तो आपका 10th of January जो है प्रोबेबल डेट है CA foundation नॉवंबर 2020 में जो exam conduct हुए अब आते हैं जो opt-out जो candidate किये है January 2021 में जिनका exam conduct होगा उनका result जो है आप प्रोबेबल डेट लिख लीजे 1st week of March जी हाँ ये मैं अपने से बता रहा हूँ 1st week of March 2021 जो है आपका प्रोबेबल डेट हो सकता है उसी में 4 मार्च या 10 मार्च के अंदर में आपका result हो सकता है CA institute के तरफ से declare हो जाए ये official announcement नहीं है ये सारे जो डेट मैंने बताया है वो प्रोबेबल डेट है मैं आपको वीविनार का वो पोर्शन दिखाता हो वो आप देखिए आपको समझ में आ जाएगा कि आपका जो result डेट है वो क्या है आपका जाए टुटसर गूजब दूटसर करले टाए ए करूए पोरोबेबल श्यॉस आपका जिए लिए जाएगे छिए अगर आप इस चैनल पे नहीं है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को प्रेस करके और नोटिफिकेशन को आउन करके रखी गा ताकि इंस्टेंटली आपको नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे हिन्या वडियो अप्लोड हो कॉर्पोरेट लॉओ, जीस्टी लॉओ और इंकम टेक्स लॉओ में कोई एमेंडमेंट आता है तो वो वडियो के मादम से फ्री आफ कॉस्ट आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा तो आज के लिए बस अतना ही धन्यवाद